तो दोस्तों, बच्चों का टिफ़िन हो या फिर सुबह शाम की हल्की फुल्की भूख, समझ में ना आ रहा हो कि क्या बनाए। तो चलिए दोस्तों, घर में कच्चा आलू तो झटपट मिल ही जाता है। तो इस नाश्ते को बनाएँगे आज हम एक कच्चे आलू से। तो चलिए बनाते हैं। और recipe थोड़ी भी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरी और ऐसे डिफरेंट डिफरेंट recipes के लिए। और हाँ, प्लीज़ ये भी बताइएगा कि आप ये वीडियो कहाँ से बैठकर देख रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू लिया था, जिसको मैंने यहाँ पर ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने के बाद इसमें काफ़ी स्टार्च है, तो इसको हम दो से तीन पानी यहाँ पर अच्छे से वॉश करना है। मतलब ये है कि इसके अंदर जितना भी स्टार्च है ना, हमें वो बिल्कुल अच्छे तरीके से निकालना है। जब भी जो हमारा जो नाश्ता है बहुत टेस्टी, चटपटा और साथ में हल्का फुल्का क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ पर देखिए तीन से चार पानी मैंने आलू के लिए अच्छे अच्छे से धो लिए हैं और एक्स्ट्रा पानी सारा निचोड़ दिया है। तो इसे रखेंगे अब एक साइड में, कर लेते हैं दूसरी साइड एक छोटा सा काम। एक बाउल में मैंने एक टुकड़ा अदरक का ले लिया है बारीक कट कर कर, एक से दो हरी मिर्ची ले ली है। इनको आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आप मिर्च कम खाते हैं। साथ में एक छोटा टुकड़ा मैंने शिमला मिर्च का बारीक कट कर कर लिया है। आधा टुकड़ा मैं यहाँ पर गाजर का ले रही हूँ। गाजर ऑप्शनल, अगर सीज़न में मिल रही है तो आप ऐड कर सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर एक टमाटर ले लिया है, मोटा मोटा ही डाला है, ज़्यादा बारीक नहीं काटा है। साथ में एक प्याज भी मैंने ऐसे ही रफली चॉप करके ऐड कर दिया है। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कुकिंग ऑयल। इससे जो हमारा नाश्ता है ना, बहुत सॉफ्ट बनेगा और साथ में क्रिस्पी भी बनेगा। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। यहाँ पर आधा चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स डाल दी है। अगर चिली फ्लेक्स ना हो तो आप यहाँ मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच मैं यहाँ पर खड़ा जीरा यानी कच्चा जीरा डालूंगी। आधा नींबू का जूस डालूंगी। नींबू का जूस ना हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा आमचूर पाउडर या फिर चाट मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने इन चीज़ों में नमक ऐड कर दिया है, तो इससे क्या होगा, ये जितने भी सारी चीज़ें हैं इसमें पानी छूटने लगेगा। तो इतने हम इसमें ऐड कर लेते हैं आधा कप या आधा कटोरी बेसन। तो जितना बेसन लिया है कटोरी या कप से, उतना ही हमें यहाँ पर गेहूं का आटा लेना है, जिससे हम चपाती या रोटी बनाते हैं। दोनों चीज़ें बराबर मात्रा में लेनी है। अब मैंने यहाँ भरकर एक कप पानी लिया था। एक कप में से मैंने एक चौथाई पानी बचा लिया है और सारा इसमें मैंने डाल दिया है। ज़रूरत लगेगी तो मैं आगे से इसमें और ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर चलिए मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे रही हूँ, पर अभी जो मिश्रण है ना, मुझे काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, तो इसके लिए जो बचा हुआ पानी है वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर टोटल कह सकते हैं कि एक कप पानी पूरा का पूरा इसमें ऐड कर दिया है। तो चलिए अब इसको हम यहाँ पर अच्छे से फेंट लेते हैं। सारी चीज़ें कोई गुठली या लम्स ना रहे, क्योंकि हमने इसमें बेसन भी इस्तेमाल किया है और गेहूं का आटा। नॉर्मल सारी बेसिक चीज़ें हैं घर की जो हमारे घर में इजीली मिल जाती है, बाहर से ऐसा कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा। तो चलिए जो एक साइड में हमने आलू के लच्छे धोकर निचोड़ कर रखे थे वो भी हमने इसमें यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। धनिया पत्ती अगर ना हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा जो कड़ी पत्ता या मीठा नीम होता है ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसका भी फ्लेवर इस नाश्ते में बहुत अच्छा जाएगा।
तो चलिए आलू के लच्छे भी मैंने इस पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर दिए। अब लास्ट में मैं यहाँ पर ले रही हूँ बिल्कुल एक चौथाई से भी कम थोड़ा बिल्कुल baking soda. Baking soda optional है, अगर आप इसको डालते हैं तो इससे जो हमारा नाश्ता है ना थोड़ा फूला फूला बनेगा। बाकी अगर आप नहीं डालना चाहते या आप बेकिंग सोडे का जो टेस्ट है या फ्लेवर है पसंद नहीं करते तो आप बेशक से स्किप कर सकते हैं और इसको ऐसे भी बना सकते हैं। तो चलिए मिश्रण बनकर हमारा तैयार है। यहाँ पर मैंने गैस पर एक कढ़ाई, पैन, तवा जो भी आपके पास ईजिली हो, बस भारी तले का होना चाहिए, वो चढ़ा दिया है। हल्का फुल्का सा तेल डाल दिया है। आप इस नाश्ते को नॉनस्टिक पैन पे बिना तेल के भी बना सकते हैं अगर आप तेल अवॉइड करते हैं या फिर हेल्दी recipe खाना पसंद करते हैं। तो चलिए मैंने इसको पैन के पूरे तले में अच्छे से फैला दिया है और ढककर आधा मिनट के लिए लो फ्लेम पर मैं इसको यहाँ पर पकने दे रही हूँ। और ये देखिए ऊपर से थोड़ा अभी ये कच्चा लग रहा है पर कोई दिक्कत नहीं है, नीचे से ये अच्छे से पलटा जाएगा, बिल्कुल भी टूटेगा नहीं, चिपकेगा नहीं। आप इस नाश्ते को आयरन तवे यानी लोहे के तवे पर भी बना सकते हैं, बस उसमें आपको जो तेल का इस्तेमाल है वो थोड़ा ज़्यादा लगेगा। नॉन स्टिक पैन में बनाएंगे तो तेल भी कम लगेगा और या फिर आप बिना तेल के भी इसे बना सकते हैं। तो चलिए मैंने दूसरी साइड से भी इसे पलट दिया है। अलट पलट कर दोनों साइड से ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसे सेक लिया है। इस नाश्ते की जो ऊपर की परत है ना वो बहुत क्रिस्प रहती है और अंदर से ये बहुत सॉफ्ट रहता है। तो अगर आप भी सुबह बच्चों के टिफ़िन देने के लिए ये सोचते हैं कि रोज़ के पूरी पराठे बच्चे खाकर बोर हैं तो नया क्या बनाए, तो आप उनको ये टेस्टी हेल्दी लाजवाब नाश्ता दे सकते हैं। बहुत बढ़िया बनता है और एक भी पीस इसका बचने वाला नहीं है। ये देखिए आप इसको अचार के साथ, सॉस के साथ, चटनी के साथ या रूखा भी खाएंगे ना तो भी ये बहुत टेस्टी लगेगा।